आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Folinext Gold tablet के बारे में, जो कि इस टैबलेट का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा खून की कमी, शारीरिक कमजोरी, इसके अलावा प्रेग्नेंट लेडीज़ में इसे बहुत ज़्यादा दिया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Folinext Gold tablet के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशन का क्या काम है, कौन-कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Folinext Gold tablet, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है। दस टैबलेट की पैकिंग होती है, एक सौ चालीस से एक सौ पचास रुपये इसका प्राइस होता है और इसका प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है। अब बात करें Folinext Gold tablet में क्या-क्या कॉम्बिनेशन है, तो इसमें आपको काफ़ी अच्छे-अच्छे कॉम्बिनेशन में मिल जाते हैं, जैसे कि L methyl folate, calcium, pyridoxal five phosphate, mecobalamin जैसे काफ़ी अच्छे-अच्छे कॉम्बिनेशनों से मिलकर के बनाया गया यह कॉम्बिनेशन है। अब बात करते हैं इस सभी कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, तो एल मिथाइल फोलेट, जो कि इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बॉडी में फॉलिक एसिड की डेफिशिएंसी हो जाती है, जिसके कारण से काफ़ी तरीके की समस्याएं क्रिएट होने लगता है, ब्लड में हीमोग्लोबिन लेवल कम हो जाती हैं, तो उन सभी कंडीशनों में इसे बहुत ज़्यादा दिया जाता है। यह फॉलिक एसिड की कमी बहुत ज़्यादा कमी देखने को मिलती है जो प्रेग्नेंट महिलाएँ होती हैं या जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा शराब पीते हैं, उनमें फॉलिक एसिड की डेफिशिएंसी देखने को मिलती है, तो उन सभी कंडीशनों में इसे प्रिस्क्राइब किया जाता है।
फ़ोन पे पर तीन सौ चालीस रुपये मिले।
एनीमिया की समस्या होती है, खून की कमी होता है, तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल किया जाता है। खून की कमी किसी भी कारण से हो, कोई इंजरी के कारण हुआ हो या पुअर डाइट के कारण हो, तो उन सभी कंडीशनों में भी इसे दिया जाता है। एनीमिया को क्योर करने के लिए, खून की कमी को दूर करने में काफ़ी कारगर होता है। मसल टिश्यूज़ को रिपेयर करता है, ग्रोथ करने में मदद करता है। अल्जाइमर जैसी समस्या में इस्तेमाल करते हैं, जो कि बहुत जल्दी कोई भी चीज़ भूलने की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी कारगर होता है। अगला कॉम्बिनेशन है कैल्शियम, जो कि यह खास तौर पे किसी प्रकार की हड्डियों से जुड़ी समस्याओं को क्योर करने में काफ़ी कारगर होता है। फ्रैक्चर बोन्स होती हैं तो उनको यह हील रिपेयर करने में काफ़ी कारगर होता है। इसके साथ ही साथ कैल्शियम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है नसों को अच्छे से काम करने के लिए, तो नसों की कमजोरी को दूर करने के लिए और प्रॉपर वर्क करने के लिए नर्व्स के लिए काफ़ी कारगर होता है कैल्शियम। के अलावा भी हड्डियों, दांत से जुड़ी किसी प्रकार की कैल्शियम की डेफिशिएंसी होती है तो उन सभी कंडीशनों में भी दिया जाता है। इसमें कैल्शियम भी है। इसके साथ ही साथ PYRIDOXAL 5 PHOSPHATE, जिसे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल आरबीसी के ग्रोथ डेवलपमेंट में काफ़ी कारगर होता है, सेल्स को डिवीजन और फॉर्मेशन करने में काफ़ी कारगर है। इसके साथ ही साथ शारीरिक कमजोरी, बहुत जल्दी थकावट महसूस होना, पाचन शक्ति बिगड़ा हुआ हो, तो उन सभी कंडीशनों में दिया जाता है। इसके अलावा मिकोबालामिन है, जिसे विटामिन बी ट्वेल्व कहा जाता है, और यह विटामिन काफ़ी इंपॉर्टेंट प्ले रोल करती है हमारी बॉडी में। एनीमिया के पर्पज़ में इस्तेमाल करते हैं। फटीग होती है, थकावट जैसा महसूस होता है, तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं। नसों में कमजोरी होती है तो उन सभी कंडीशनों में दिया जाता है। स्टमक सेल्स को इम्प्रूव करता है, डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करता है, और यह सभी कॉम्बिनेशन कंबाइंड होकर के काफ़ी अच्छा इफेक्ट देने का काम करती हैं। बात करें इस दवा का क्या डोज है, तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज, हेल्थ की कंडीशन और आप इसे किस पर्पज़ में ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज का कन्फर्मेशन होता है।
नॉर्मली इसे दिन में एक बार रात को सोते वक्त खाना खाने के बाद इस्तेमाल किया जाता है। फिर भी आप इस दवा का इस्तेमाल करते हैं तो इसका डोज का कन्फर्मेशन और इस दवा का इस्तेमाल डॉक्टर की रेख और डॉक्टर के सलाह के बाद करें। किसी के बताए जाने पर आप इसे इस्तेमाल ना करें। बात करें किसे नहीं लेना है। अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें और करते हैं तो डॉक्टर की रेख देख में इस्तेमाल करें। वैसे इसे प्रेग्नेंट लेडीज़ और नॉर्मल व्यक्ति भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर डॉक्टर के सलाह के बाद इस्तेमाल करें। बात करें क्या नुकसान हो सकता है। अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा नींद आना, भूख न लगना, पेट में दर्द होना, चक्कर आना, घबराहट महसूस होना, इस तरह के नुकसान देखने को मिल सकता है, पर यह बहुत ही रेयर केस होता है। तो यही था Folinext Gold tablet के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को Subscribe कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.